36 गड़ के भानू प्रतापपुर में कॉंग्रेसियों ने एक मशाल रैली निकालते हुए उपचुनाओं में बीजेपी के प्रत्याशी ब्रह्मानन नेताम का पुतला जलाते हुए कई तरह के गंभीर आरोप लगाए हैं 36 गड़ के भानू प्रतापपुर में होने वाले उपचुनाओं को लेकर राजनीती गलियारों में हल्चल तेज हो गई है इस दोरान आरोप प्रत्यारोप का दोर भी शुरू हो गया है दोनों प्रमुक दलों के द्वारा लगातार एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं वहीं एक दूसरे को नीचा दिखाने में भी कोई कोर कसर नहीं छुड़ी जा रही है इस कड़ी में कॉंग्रेस के द्वारा पूर विदाहक और भाजपा प्रत्याशी ब्रह्मा नंद नेताम के खिलाफ मशाल जुलूस निकाला गया और मुख्य चौक पर ही नेताम का पुतला दहन किया गया दरसल कॉंग्रेसियों ने भाजपा प्रत्याशी ब्रह्मानन नेताम पर एक बेहदी गंबीर आरूप लगाया है। कॉंग्रेसियों ने कहा कि भाजपा प्रत्याशी ब्रह्मानन नेताम ने जारखंड की एक नावालिक को रायपूर में लाकर उससे अनेतिक काम करवाया है। गड़ रायपूर के फ्लेट में प्रवाइड किया था क्रोस्टिटूट ब्रह्भना निताम के लिए कहां से जारखंड से जारखंड की जो लड़की थी जो 15 साल की जो नबाली उसके डायरी में बकायदा दस्वा नमबर में इनका नाम था और इनका कांटेक नमबर था और प भी नहीं गिया था तो ठीक गोल रहे होंगे लेकिन घटना वहां कनी है यह वैस्य विर्ति में ठकेलने वाला जो मामला था यह रायपूर के फ्लेट का है इस चीज को कई हम लोग अकेलर भी घुनते हैं खेट जाते हैं तो हम लोग पोडर रहता है कि इसलिए हम लोग ना भाजवा पत्यासी प्रम्वन नेताम के बारे में भी हम भोड़ता वच्छा निकाले क्योंकि भाजवा पत्यासी बलतकारी 15 शाल की थोटी हमारे बहन के साथ बलतकार किया इ ठासी बलतकी